भाजपा आखिर सम्विधान के पीछे क्यों पड़ी है? क्या ये आरक्षन खत्म करने की साज़िश है? हम समझाते हैं. भाजपा के कई छुट भईया नेता 400 पार होने पर सम्विधान खत्म करने की बात कह रहे हैं. हालांकि ये आदेश इन्हें उपर से ही मिलते हैं. में सरकार छोड़ दी और सडकों पर उतर आई. हालांकि भाजपा को इस मामले में जहर का घूट पीना पड़ा. भाजपा चाहकर भी आरक्षन लागू होने से नहीं रोप पाई. अब भाजपा नई रणनीती के साथ दुबारा आई है. आरक्षन सिर्फ सरकारी नौक्रिय हुई तो फिर आरक्षन देना पड़ेगा. इसी तरह से इन्होंने सारी PSU भी प्राइवेटाइज कर दी है. ये प्राइवेटाइजेशन भी इसलिए हो रहा है ताकि इन संस्थानों में दलित आदिवासी और पिछड़ों को आरक्षन न देना पड़े. BJP और RSS से ही आरक्षन विरोधी रही है. तो अब समझ में आया आपको कि भाजपानेता क्यों 400 सीट चाहते हैं? ताकि सम्विधान को खत्म करके आरक्षन को जड़ से समाप्तिया जा सके. इन दो मुहे भाजपाई और संगियों से सावधान रहे.